नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप makemytrip पर अपनी आईडी कैसे login कर सकते हैं। आपने बहुत पहले कभी account बनाया था या कोई और फ़ोन में बनाया था account, अब आपका दूसरा फ़ोन है तो आप उसमें अपनी आईडी कैसे login करेंगे, ठीक है। इस पे आईडी login करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में open कर लेना है makemytrip ऐप। और जैसे ही आप make my trip app open करेंगे तो आपके सामने सिंपल सा कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आईडी login करने के लिए आपको साइड में थ्री लाइनिंग्स पे क्लिक करना है। जैसे ही थ्री लाइनिंग्स पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे सबसे ऊपर एक ऑप्शन दिखेगा login slash sign up now का। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने आएगा कुछ इस टाइप का इंटरफेस। अब यहाँ पर आपको देखिए, अगर आपने जो अपनी आईडी है वो केवल मोबाइल नंबर से बनाई थी और आपका जो उसमें जीमेल आईडी नहीं ऐड है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करना है और उसके बाद कंटिन्यू करना है। आगे आपको क्या आते हैं ओटीपी डालना पड़ेगा जो इस मोबाइल नंबर पे भेजा जाएगा। लेकिन मान लेते हैं कि आपने अगर जीमेल आईडी से account बनाया था और उसमें मोबाइल नंबर नहीं ऐड है तो आपको यहाँ पर करना है क्लिक, ठीक है, साइन इन विद गूगल पर। अगर आपके में दोनों ऐड हैं तो आप किसी भी चीज़ से कर सकते हैं, दोनों में से किसी भी एक ऑप्शन से। तो फिलहाल हम करना चाहेंगे यहाँ पे साइन इन विद गूगल से, आपको इस पर करना है क्लिक। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितनी भी जीमेल आईडी login होंगी आपको वो यहाँ पे दिख जाएंगी। तो जिस भी आईडी से आपका account बना था पहले, जो आप login करना चाहते हैं दोबारा, उस आईडी को आप कर लीजिए सेलेक्ट। और जैसे ही उस आईडी पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके सामने कुछ आएगा इस टाइप का इंटरफेस। और यहाँ पे जो आईडी है मेरी वो login हो चुकी है, वही वाली जो मेरी मतलब पुरानी आईडी थी वो यहाँ पे login हो चुकी है। I hope कि आपकी इस वीडियो से हेल्प हुई होगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।